इस वीडियो में मैं एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन ये टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ। एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन में जो डॉक्यूमेंट्स इन्वॉल्व है, कोई भी आप एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शन करते हो तो उसमें कौन कौन से टाइप्स के डॉक्यूमेंट इन्वॉल्व है, ये मैं आपको फ्लो वाइज बताने वाला हूँ। इसकी लिस्ट भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, लेकिन फ्लो वाइज हम देखते हैं कि किस तरह के डॉक्यूमेंट्स एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व है। हम स्टार्ट करते हैं जहाँ से आपका एक्सपोर्ट कंटेनर और loose container load less than container load stuff हो गया, उस पॉइंट से एक्चुअल शिपमेंट के दिन का। तो फर्स्ट डॉक्यूमेंट जो आता है दोस्तों, ये आता है जीएसटी का टैक्स इनवॉइस। अगर आप खुद मैन्युफैक्चरर है कि आपका खुद का टैक्स इनवॉइस, या फिर आप जीरो रेटेड गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं या एमएसएमई है तो आपका बिल ऑफ सेल, या फिर मर्चेंट एक्सपोर्टर है आप तो मैन्युफैक्चरर का, ये दोनों में से एक डॉक्यूमेंट। सेकंड डॉक्यूमेंट आता है आपका एक commercial invoice. Tax invoice GST का, इसमें सभी टैक्स रिलेटेड और बाकी goods related HSN codes वगैरह, क्वांटिटी कितनी, प्राइस कितनी, डिलीवरी कहाँ पे दे रहे हैं, ये सभी टर्म्स वहाँ पे मेंशन किए रहते हैं। कमर्शियल इनवॉइस में सिमिलर काइंड ऑफ ये उसमें कौन से रेट से हम सेल कर रहे हैं, इट्स इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट जिसमें हमने कौन से डॉलर के रेट में या जो भी जापानीज येन या कौन से रेट में जो परचेज ऑर्डर हमें मिली है और उसका conversion at the rate of जिस दिन हम ये ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उसका रेट लगा के हमें ये दिखाना पड़ता है। तो ये है कमर्शियल इनवॉइस। पैकिंग लिस्ट, जिसमें हम किस तरह से पैकेजिंग किया है इसको और कंटेनर में स्टक किया है, प्राइमरी पैकेजिंग, सेकेंडरी पैकेजिंग और टर्शरी पैकेजिंग, इसका सब मेंशन रहता है। सो नंबर ऑफ पैकेजेस, उसके numbers, marks and numbers, container number, ये सारी दोनों में पैकिंग लिस्ट और कमर्शियल इनवॉइस में ये सारी बातें रहती है। सील नंबर, कंटेनर नंबर और डिलीवरी टर्म्स, पेमेंट टर्म्स, ये सारी बातें इसमें मेंशन रहती है। तो ये हो गया commercial invoice packing list related. उसके बाद फ्यूमिगेशन सर्टिफिकेट लगता है कि जो कंटेनर और कार्गो को फ्यूमिगेट करते हैं तो फ्यूमिगेशन एजेंसी जो है उनसे ये सर्टिफिकेट लगता है। प्लांट एंड क्वारंटाइन सर्टिफिकेट लगता है, जो भी कार्गो में पैलेट्स जाने वाले या वुडन बॉक्सेस जाने वाले उनका प्लांट एंड क्वारंटाइन हुआ है करके और उनकी ट्रीटमेंट हुई है करके एक सर्टिफिकेट लगता है, तो उसे प्लांट एंड क्वारंटाइन सर्टिफिकेट बोलते हैं। उसके अलावा जो भी आपके पास प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड लाइसेंसेस है डिपेंडिंग अपॉन your products, आप अगर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स में प्रोड्यूस कर रहे हैं तो आपको एफडीए के लाइसेंस लगेगा। आप प्रोसेस फूड्स के कर रहे हैं तो फसाई का लाइसेंस लगेगा। आप इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स कर रहे हैं तो आपको ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के लाइसेंस लगेंगे। तो इस तरह के आपको लाइसेंसेस जो मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड लाइसेंसेस और क्वालिटी सर्टिफिकेशन जो लाइसेंसेस है, क्वालिटी सर्टिफिकेशन से, ये आपको डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। उसके अलावा आप जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसका फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के अंदर जो डॉक्यूमेंट लगता है एक्सपोर्ट के लिए, उसका नाम है बैंक, उसका नाम है जनरल रिमिटेंस और guaranteed remittance, G R form, S D F form, standard declaration form, Softex form, software company के लिए सॉफ्टेक्स मतलब सॉफ्टवेयर एक्सचेंज कंट्रोल फॉर्म। तो इस तरह के एक्सचेंज कंट्रोल फॉर्म्स लगते हैं। उसके अलावा certificate of origin chamber of commerce से लगता है। अगर कौंसुल इनवॉइस कॉन्सुलर से चाहिए तो कॉन्सुलर इनवॉइस लगता है। इसके अलावा आपको बाकी भी आपके इन हाउस टेस्टिंग सर्टिफिकेट्स या फिर टेस्टिंग लैब्स के सर्टिफिकेट्स, जो प्रोडक्ट वाइज जो भी रिक्वायरमेंट है वो आपको डॉक्यूमेंट्स कस्टमर्स के लिए लगेंगे। इसके बाद पोर्ट पे जाने के बाद इस एक और डॉक्यूमेंट ई वे बिल लगेगा ट्रांजिट के लिए। इसके बाद आपका जो कंटेनर या ट्रक आपका पोर्ट में पहुँचता है तो उसमें शिपिंग बिल फाइल होता है, शिपिंग बिल एक डॉक्यूमेंट जनरेट होता है। जब कार्गो का क्लियरेंस हो जाता है तो लियो और एलईएस करके आपको शिपिंग बिल पे स्टैंप मिलता है। बाद में जब आपका कार्गो शिप पे लोड होता है तो मेट रिसिप्ट करके आपको एक डॉक्यूमेंट मिलता है। मेट रिसिप्ट जब मिलती है तो शिपिंग लाइन आपको bill of lading B O L या बी एल बोलते हैं उसको, ये डॉक्यूमेंट देते हैं।
तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स फ्लो में मैं आपको बताया कि किस तरह से डॉक्यूमेंट्स होते हैं। और इसके अलावा आपको ये ट्रांजैक्शंस कंप्लीट होने के बाद पेमेंट रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स जो है, बिल ऑफ एक्सचेंज आपको, या उसको हुंडी बोलते हैं in Indian context, bill of exchange ये डॉक्यूमेंट आपको प्रिपेयर करके कस्टमर को भेजना पड़ता है। तो ये एक डॉक्यूमेंट हो गया। और अगर आप एलसी पे ट्रांजैक्शन करें तो एलसी रिलेटेड एलसी का एक डॉक्यूमेंट आपको लगेगा। और एक इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट जो है कि असेसमेंट के लिए लगता है, that is purchase order और एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट। और ये जब आपका ट्रांजैक्शन से कंप्लीट हो जाता है, आपको पैसे आ जाते हैं, तो बैंक में और एक डॉक्यूमेंट आप को मिलता है बैंक से, उसको बैंक रियलाइजेशन सर्टिफिकेट या F I R C forward remittance certificate, inward remittance certificate, ये डॉक्यूमेंट का नाम है, ये मिलता है। तो ये सारे फ्लो के डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बताया कि किस तरह से डॉक्यूमेंट जो है फ्लो में आपको एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ता है, कुछ आपको अलग-अलग एजेंसी से कलेक्ट करना पड़ता है, वो एक जो इम्पोर्टर है उसको भेजना पड़ता है, कुछ ऑथराइज डीलर्स को आप सबमिट करना पड़ता है, उनसे कुछ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, शिपिंग लाइन से कुछ डॉक्यूमेंट मिलते हैं। इस तरह के डॉक्यूमेंटेशन इन्वॉल्व है दोस्तों। डिटेल जो है इसके बारे में हर एक डॉक्यूमेंट्स का हम उसका जब डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे उस समय में हर एक डॉक्यूमेंट्स का आपको डिटेल में बताएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, ताकि हमारे बार-बार वीडियो जो बनते जा रहे आपके पास उसके नोटिफिकेशन आते जाएंगे।